Hello students, मैं हूं आपका चिन्मयी और आप सबको मेरी YouTube channel simple math Chinmayee में स्वागत है। आज आप सबको मैं ऐसा ट्रिक बताने वाली हूं जो आप सबको मल्टीप्लिकेशन करने में सिर्फ दो सेकंड लगेंगे। बच्चों, आप बहुत ही इजीली एक मल्टीप्लिकेशन को कर पाओगे और आपके जो एग्ज़ाम का टाइम है, टाइम लिमिटेड में भी आप बहुत अच्छी तरह तरह से आप इस मल्टीप्लिकेशन को कर सकते हो। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखो बच्चों, यहाँ पे मैंने मल्टीप्लाई बाय इलेवन लिया है, जो कि इलेवन एक टू डिजिट नंबर है और आपको इस इलेवन को जितने भी डिजिट मल्टीप्लाई कर कर पाओगे उसका ट्रिक मैंने लेकर आई हूँ। तो देखो बच्चों, यहाँ पे मैंने फोर डिजिट का एक नंबर लिया है five thousand eight hundred ninety two multiply by eleven. तो यहाँ पे मैंने फर्स्ट डिजिट जो है five thousand eight hundred ninety two का यहाँ पे मैंने पुट कर लिया है। तो जो सेकंड स्टेप है, आप यहाँ पे जो भी डिजिट हो आप आंख बंद करके फर्स्ट डिजिट आप यहाँ पे डाल देना। उसके बाद क्या करोगे, जो फर्स्ट डिजिट है जो राइट हैंड लेफ्ट साइड का, उसके बाद का जो नंबर है आप दोनों को मिला देना। मिलाकर जो नंबर निकलेगा, यहाँ पे निकला है इलेवन, तो इलेवन टू डिजिट नंबर है। अगर यहाँ पे एक डिजिट होता तो आप डायरेक्टली यहाँ पे पुट कर सकते हो, लेकिन अगर यहाँ पे टू डिजिट होगा तो आप यहाँ पे क्या करोगे ना, एक यहाँ पे लिखोगे, एक वन मैंने कैरी किया है और वन मैंने जो राइट हैंड में हो उसे आप लिखोगे और जो लेफ्ट हैंड में हो उसे आप कैरी कर लोगे। तो यहाँ पे मैंने वन लिखा है और वन एक कैरी कर लिया है। उसके बाद का नंबर आता है एट और नाइन का। एट और नाइन का हमने एडिशन कर लिया है। यहाँ पे जो कैरी किया था हमने वन, यहाँ पे भी मैंने ऐड कर लिया है। तो ये हो गया है एटीन। तो एटीन डिजिट का क्या आप करेंगे ना, एट आप पुट करेंगे और वन कैरी करेंगे। तो ये हो गया आपका एट हमने लिया है और वन मैंने कैरी कर लिया है। उसके बाद का जो नंबर आते हैं फाइव और एट, फाइव और एट को आपने एडिशन कर लिया है और जो कैरी किया है उसको भी हमने ऐड कर लिया है। तो ये निकला है fourteen. Five plus eight plus one is equal to fourteen. तो यहाँ पे मैंने उसी तरह से ही लिखा है। देखो फोर मैंने लिख पुट कर लिया है और वन मैंने कैरी कर लिया है। तो उसके बाद जो स्टेप थ्री है, लास्ट डिजिट हमारा है क्या है, फाइव है। तो फाइव के एडिशन हम करेंगे जो हमने लास्ट में कैरी किया था। यहाँ पे हमने वन कैरी किया है, तो five plus one is equal to six. तो बच्चों यहाँ पे देखो आंसर निकल आया सिक्स फोर एट टू। तो फाइव एट नाइन टू को अगर हम इलेवन से, सॉरी यहाँ पे six four eight one two, तो यहाँ पे जो आंसर निकला है हमारा तो six four eight one two यानी कि sixty four thousand eight hundred twelve निकला है। उसके बाद हमने और एक मल्टीप्लिकेशन लिया है one lakh eleven thousand वन हंड्रेड इलेवन को हमने इलेवन से मल्टीप्लाई किया। सेम प्रोसेस है बच्चों, आप सेम प्रोसेस में इसका इजीली एक मल्टीप्लिकेशन निकाल सकते हो। यहाँ पे वन है तो डायरेक्टली मैंने वन पुट कर लिया है। उसके बाद उसके बाद जो लेटर है उसके साथ हमने राइट हैंड जो लास्ट डिजिट है उसके साथ हमने एडिशन कर लिया है, तो ये हो गया है टू। यहाँ पे वन डिजिट का नंबर है इसीलिए कैरी कोई भी नंबर नहीं हो सकता, तो यहाँ पे डायरेक्टली मैंने टू पुट कर लिया है। उसके बाद वन प्लस वन जो उसके साइड में जो नंबर है उसे हम एडिशन करेंगे, तो यहाँ पे हो गया है टू, तो one plus one is equal to. यहाँ पे मैंने मार्क किया है, देख सकते हो आप। तो जो जो नंबर मैंने ऐड किया है वहाँ पे मैंने मार्क कर लिया है, आप देख सकते हो। उसके बाद भी जो नंबर आते हैं हम ठीक उसी तरह पहले की तरह हम उसे एडिशन कर करते ही जाना है। तो one plus one is equal to two हो गया है। उसके बाद जो फोर्थ और फिफ्थ लेटर का बारी आता है, तो one plus one is equal to two, तो ये हो गया है two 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 one हो गया है। उसके बाद जो लास्ट लेटर आता है टू वन वन, तो यहाँ पे वन वन हमने एडिशन कर लिया है, तो ये हो गया है two into two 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 one, तो यहाँ इसमें आ गया है फोर टू वन हो गया है। तो जो लास्ट का डिजिट है यहाँ पे वन, तो यहाँ पे मैंने कुछ भी कैरी नहीं किया है, तो लास्ट का डिजिट हम उसी तरह लिख लेंगे। तो यहाँ पे हो जाएगा twelve lakhs twenty two thousand two hundred twenty one, जिसका आंसर हो गया है। ठीक है, तो ये तो गया इलेवन से मल्टीप्लाई। अब आएंगे हम ट्वेल्व के साथ हम कैसे मल्टी मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो देखो बच्चों, जिस तरह से आपने इलेवन का मल्टीप्लाई किया है उसी तरह से ही हमने ट्वेल्व का मल्टीप्लाई करना है। थोड़ी सी ही डिफरेंट है, लेकिन उसी तरह हमको पांच स्टेप में पूरा करना है। देखो फर्स्ट स्टेप पे मैंने क्या किया है, आप जो भी डिजिट लो उसके जो बाईने तरफ आप एक ज़ीरो पुट कर लेना है, क्योंकि जो लेफ्ट हैंड साइड का जीरो का वैल्यू कुछ नहीं होता है, इसीलिए मैंने यहाँ पे जीरो कर लिया है। आपको इजीली समझ समझना समझने के लिए हमने जीरो यहाँ पे पुट कर लिया है। तो यहाँ पे देखो double the right hand figure, जो राइट हैंड फिगर का है उसे हम डबल कर लेंगे, यानी कि फोर है तो यहाँ पे फोर प्लस फोर कर लिया है मैंने, तो ये हो गया है एट, तो ये एट हमने यहाँ पे लिख लिया है। <clears throat> तो उसके बाद आती है जो फोर यहाँ पे लास्ट डिजिट है, तो उसके बाद आता है टू, टू और फोर, टू का जो है हमने डबल कर लिया है और फोर को इसमें ऐड करना है, तो double the two and add four, जो यहाँ पे जो लास्ट डिजिट के पास जो नंबर है उसे हमें डबल करना है, उसके बाद जो लास्ट डिजिट है उसके साथ हमको एडिशन करना है, तो यहाँ पे हो गया है एट। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, जो थर्ड डिजिट है उसको हम डबल करना है, उसके पास जो नंबर है राइट हैंड साइड में उसके साथ हमें ऐड करना है। तो यहाँ पे हो गया three plus three plus two is equal to eight. तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे वन डिजिट का नंबर है, यहाँ पे भी एक डिजिट का नंबर है, तो इसीलिए कैरी नहीं हो सकता है, तो डायरेक्टली हमने यहाँ पे पुट कर लिया है। तो उसके बाद आता है फाइव और थ्री का, जो कि डबल कर डबल जो हम करेंगे, जो फाइव का डबल करेंगे और थ्री का हम एडिशन करेंगे, तो यहाँ पे हो गया है थर्टीन। बच्चों यहाँ पे टू डिजिट का नंबर आ गया है, इसीलिए हमने यहाँ पे थ्री लिखा है और वन कैरी कर लिया है। राइट हैंड साइड में जो नंबर आएगा उसे हम पुट कर लेंगे और जो लेफ्ट हैंड साइड में जो नंबर आएगा उसे हम कैरी कर लेंगे। स्टेप फाइव में जो कि लास्ट स्टेप है उसके साथ हिसाब से देखो यहाँ पे लास्ट का जो नंबर है वहाँ पे है जीरो, तो जीरो को हम डबल करेंगे तो जीरो का डबल क्या होता है, जीरो होता है। उसके बाद फाइव आता है, फाइव हमने जो कैरी किया है वन यहाँ पे हमने लिख डाला है, तो ये हो गया है सिक्स। तो इसका आंसर हो गया है six three eight eight eight, यानी कि sixty three thousand eight hundred eighty eight. तो इसीलिए आप सबको मैंने दो क्वेश्चन दिया है, आप ये जो दो क्वेश्चन है आप ये इसको करो, प्रैक्टिस करो और मेरे कमेंट में कमेंट दे दो कि आपका आंसर कितना निकला है, ठीक है। तो उसके बाद हम चलते हैं थर्टीन मल्टीप्लाई मल्टीप्लिकेशन के लिए। देखो यहाँ पे मैंने एक नंबर लिया है नाइन फोर एट थ्री, यानी कि nine thousand four hundred eighty three मैंने लिया है और इसको हम थर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो आपने यहाँ पे इलेवन और ट्वेल्व का मल्टीप्लिकेशन देखा है, ठीक उसी तरह ही थर्टीन को हम मल्टीप्लिकेशन करेंगे। थोड़ा सा चेंजेस है तो आप इसको ठीक से देख लीजिए मैं किस तरह से करती हूँ। तो देखो यहाँ पे मैंने लिया है, इसी तरह ही हमने लेफ़्ट हैंड साइड में जीरो पुट कर लिया है और जो लास्ट डिजिट का नंबर है राइट हैंड साइड का थ्री का हमने ट्रिपल कर लिया है। वो बारह में हमने जो ट्वेल्व से हमने मल्टीप्लाई करता वो डबल किया था और यहाँ पे तेरह में जो डबल हमने मल्टीप्लाई करेंगे वो ट्रिपल कर लेंगे, उसको जो जो नंबर है उसे ट्रिपल कर लेंगे। तो यहाँ पे थ्री है तो थ्री का जो एडिशन करेंगे थ्री टाइम्स, तो three plus three plus three is equal to nine, तो यहाँ पे हमने नाइन पुट कर लिया है। उसके बाद जो डिजिट आती है वो है एट। एट को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद जो साइड के जो राइट हैंड साइड में जो नंबर है उस उसके साथ हमने एडिशन कर लेंगे। तो eight into three is equal to twenty four plus three, ये हो गया है ट्वेंटी सेवन। तो ये हो गया है टू डिजिट नंबर, तो सेवन ही हम यहाँ पे पुट करेंगे और टू यहाँ पे हमने कैरी कर लिया है। तो थर्ड स्टेप में उसी तरह ही हम लिखेंगे, फोर के साथ थ्री मल्टीप्लाई करेंगे, एट एडिशन करेंगे और कैरी जो है उसमें ऐड कर लेंगे। तो ये हो गया है ट्वेंटी टू। ट्वेंटी टू में टू हमने पुट कर लिया है, टू हमने कैरी कर लिया है। तो स्टेप फोर में उसी तरह नाइन और फोर कर ले जाएंगे, nine into three plus four plus two, तो nine into three plus four plus two, ये हो गया है थर्टी थ्री। थर्टी थ्री में थ्री हमने पुट कर लिया है और थ्री हमने कैरी कर लिया है।
तो स्टेप फोर जो कि लास्ट स्टेप है, यहाँ पे हमने ज़ीरो लिया है, तो ज़ीरो का ज़ीरो ज़ीरो को हमने थ्री से मल्टीप्लाई करनी है, क्योंकि यहाँ पे तेरह का मल्टीप्लाई मल्टीप्लिकेशन चल रहा है। तो जो स्टेप हमने पहले से ही डाला है वो स्टेप वही स्टेप हम लास्ट स्टेप में भी डालेंगे। तो यहाँ पे है zero zero multiply with three plus nine plus three, तो ये हो गया है ट्वेल्व। तो यहाँ पे हमने डायरेक्टली ही पुट कर लेना है, क्योंकि उसके बाद और हमारे पास कोई भी डिजिट नहीं है, इसके लिए इसीलिए हमने डायरेक्टली ट्वेल्व पुट कर लिया है। तो ये हो गया है one lakh twenty three thousand two hundred seventy nine. तो one one lakh twenty three thousand two hundred seventy nine जिसका है आंसर। तो उसके बाद हम आते हैं multiplication by nine and twenty five. Nine को हम कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, जितना भी बड़ा डिजिट हो आप चुटकी में भी नाइन का मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं। देखो किस तरह से ये सिर्फ दो स्टेप में कंप्लीट होता है। फर्स्ट स्टेप जो आपने लेंगे, जो यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया होता है, तो देखो यहाँ पे हमने फोर डिजिट का नंबर लिया है, eight five eight five seven six लिया है। आप फर्स्ट स्टेप में उसके राइट हैंड साइड में एक ज़ीरो पुट कर लेना और ज़ीरो पुट कर लेना है या टेन से मल्टीप्लाई कर लेना है। टेन से मल्टीप्लाई करने से ही ये जो नंबर है ये निकलेगा, तो eighty five thousand seven hundred sixty हो जाएगा। तो आप आंख बंद करके जो राइट हैंड साइड में है उसमें एक ज़ीरो पुट कर लेना है। और उस स्टेप टू में क्या करना है, जो पहला जो नंबर होता है ज़ीरो पुट पुट करने से पहले उसको हम जो नंबर आता है जो ज़ीरो पुट करने के बाद वो दो नंबर को हमने माइनस कर लिया है, तो वो दो जो माइनस हो गया है ये हो गया है आंसर। देखो आपको कितना सिंपल है नाइन में मल्टीप्लिकेशन करना। तो आप पहला स्टेप है, आप जो भी नंबर लो उससे राइट हैंड साइड में एक ज़ीरो पुट कर देना है। उसके बाद जो पहले वाला जो नंबर है उसके साथ आप माइनस कर देना है, आपको आंसर मिल जाएगा बच्चों। देखो उसी तरह हम ट्वेंटी उस तरह आप जितने भी नंबर लो उस तरह ही आप नाइन से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद हम आते हैं ट्वेंटी फाइव से कैसे मल्टीप्लाई करेंगे। ये हमने फाइव डिजिट का नंबर लिया है, देखो twelve thousand five hundred sixty nine, इसको हमने टेन से मल्टीप्लाई किया है और इसको हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लेंगे, यानी कि राइट हैंड साइड में आप दो जीरो पुट कर लेंगे। आप उसी तरह आंख बंद करके दो ज़ीरो आप जो है जो नंबर है आप आंख बंद करके दो ज़ीरो पुट कर लेंगे। उसके बाद जो स्टेप टू आता है, जो नंबर निकलेगा आप उसको फोर को डिवीज़न कर लेंगे। जो नंबर आप जो नंबर लिया है और स्टेप वन में जो नंबर निकला है उसको आप फोर से डिवीज़न कर लेंगे। जो डिवीज़न का जो रिज़ल्ट आएगा वो ही जो मल्टीप्लिकेशन आप जो नंबर लिए थे उसको ट्वेंटी फाइव में अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो उसका आंसर मिल जाएगा। यहाँ पे हम हमको आंसर मिला है three lakhs fourteen thousand two hundred twenty five. तो ये तो हो गया है, हमने देख लिया है किसके साथ किसको मल्टीप्लाई करने का। और यहाँ पे हम टू डिजिट नंबर का मल्टीप्लिकेशन करेंगे। कैसे टू डिजिट नंबर को मल्टीप्लिकेशन बहुत ही इजी होता है बच्चों। देखो इस तरह से आप मल्टीप्लाई करेंगे तो दो सेकेंड में ही आपका रिजल्ट आ जाएगा। देखो यहाँ पे मैंने लिया है eighty seven into ninety two. तो eighty seven into ninety two को बहुत इजीली हम इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं। देखो यहाँ पे टू सेवन है और टू है, आप सेवन को टू से मल्टीप्लाई कर लें, ये है फोर्टीन। तो फोर्टीन में उसी तरह फोर को हमने पुट कर लिया है और वन एक कैरी कर लिया है। उसके बाद एट को टू से मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे, जो निकलेगा जो रिजल्ट आएगा उसको हम एडिशन कर लेंगे। देखो eight into two is equal to sixteen, seven into nine is equal to sixty three. तो उसको मैंने एडिशन कर लिया है, वो निकला है सेवेंटी नाइन। तो एडिशन हमने कैरी किया था वन, तो यहाँ वन मैंने पुट कर लिया है। तो ये हो गया है टोटल एट्टी। तो एट्टी में एट जीरो हमने यहाँ पे पुट करना है और एट हमने कैरी करना है। तो स्टेप टू में क्या करना है, जो लास्ट वाला डिजिट है एट और नाइन उससे आप मल्टीप्लाई कर लेना है। उसके बाद आप जितने नंबर कैरी किया था उसके उसको एडिशन करना है। यहाँ पे हो गया है seventy two, seventy two plus eight, तो ये हो गया है एट्टी। तो डायरेक्टली आप एट्टी पुट कर दीजिए, तो उसका आंसर है एट थाउजेंड फोर। तो उसी तरह मैंने thirty eight and forty three का भी लिया है। एट एट एंड थ्री को पहले मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर। फोर हम यहाँ पे पुट करेंगे, टू कैरी करेंगे। उसके बाद थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे और थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे और फोर को एट से मल्टीप्लाई करेंगे। ये हो गया है three cross three nine, eight cross four thirty, thirty two plus two, ये हो गया है फोर्टी थ्री। तो थ्री यहाँ पे पुट करेंगे और फोर यहाँ पे कैरी करेंगे। तो उसके बाद फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, हो गया है ट्वेल्व प्लस फोर जो कि कैरी किया है हमने, तो ये हो गया है सिक्सटीन। डायरेक्टली आप सिक्सटीन पुट कर लेना। तो यहाँ पे थ्री डिजिट नंबर में हम टू डिजिट नंबर कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये तो टू डिजिट टू डिजिट में हो गया है। ये थ्री डिजिट को हमने टू डिजिट में कैसे मल्टीप्लाई, सिंपल से उसी तरह से हमें हमको करना है। पहले तो सेवन और फाइव को मल्टीप्लाई कर लेना है, ये हो जाएगा थर्टी फाइव। तो फाइव यहाँ पे हमने पुट कर लिया है और थ्री हमने कैरी कर लिया है। और फिर से हो गया है सेवन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, वन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे और जो कैरी है उसको हमने ऐड कर लिया है। तो ये हो गया है twenty one plus five twenty six plus three twenty nine. So यहाँ पे हमने नाइन लिख लिया है और टू हमने कैरी कर लिया है। <clears throat> तो ये हो गया है। उसके बाद हमने थ्री को वन से मल्टीप्लाई करना है और सेवन को फोर से मल्टीप्लाई करना है। तो three into one three plus four into seven twenty eight यानी कि थर्टी वन, और ये हो गया है टू, तो ये हो गया है थर्टी थ्री। तो थ्री हमने यहाँ पे पुट कर लिया है और यहाँ पे थ्री हमने कैरी कर लिया है। तो उसके बाद हम जो लास्ट डिजिट है four into one is equal to four plus carry हमने किया है थ्री, तो ये हो गया है सेवन। तो डायरेक्टली हमने सेवन यहाँ पे पुट कर लिया है। तो ये रिज़ल्ट आया है seven thousand three hundred ninety five. अगर आप four four hundred thirty five को सेवनटीन में मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा seven seven thousand three hundred ninety seven. तो बच्चों, आज का जो हमने मैथ मल्टीप्लिकेशन किया है वो बहुत ही इजी तरीके से मैंने बताया है। और अगर आपके आपको कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट में भी आ, कमेंट कर सकते हो, और मैंने अपना मेल आईडी भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और अगर आपकी कोई भी क्वेश्चन हो आप डायरेक्टली मुझे मेल कर सकते हो। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना और कमेंट करना, सब्सक्राइब भी करना और बेल आइकन को भी दबाना। तो thank you.